अमेरिका की गैर लाभकारी संस्था ऑक्सफैम की ताजा रिपोर्ट के अनुसार पिछले तीन वर्षों में गरीबी बढ़ी है, जबकि अमीरों की दौलत दोगुनी हो गई है। रिपोर्ट के अनुसार दुनिया के पाँच सबसे अमीर लोगों की संपत्ति 2020 के बाद से दोगुनी होकर आठ सौ उनहत्तर अरब डॉलर हो गई है। वहीं इसी अवधि के भीतर दुनिया में पाँच अरब लोग गरीब हो गए हैं। रिपोर्ट में चेतावनी दी गई है कि अगर मौजूदा रुझान जारी रहा तो अगले दो सौ उनतीस वर्षों तक विश्व से गरीबी खत्म नहीं होगी। रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि आगे भी अमीर और गरीब के बीच अंतर बढ़ने की संभावना है। इसके साथ ही अगले 10 वर्षों में दुनिया को पहला खरबपति उद्योगपति मिल जाएगा। रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया के बावन देशों में लगभग 80 करोड़ श्रमिकों की औसत वास्तविक मजदूरी में गिरावट आई है। इन श्रमिकों को पिछले दो वर्षों में संयुक्त रूप से 1.5 ट्रिलियन डॉलर का नुकसान हुआ है। ऑक्सफैम ने कहा कि लेटेस्ट गिनी इंडेक्स जो असमानता को मापता है, उससे पता चला है कि वैश्विक आय असमानता के मामले में दक्षिण अफ्रीका दुनिया में सबसे अधिक आर्थिक असमानता वाला देश है। रिपोर्ट में कहा गया है कि पिछले तीन वर्षों में कोरोना महामारी, रूस यूक्रेन युद्ध के चलते महँगाई ने अरबों लोगों को गरीब बनाया है। वहीं दूसरी ओर दुनिया के कुछ गिने चुने अरबपतियों की दौलत जबरदस्त तरीके से बढ़ी है।